प्रेंट्स मेरे यूटूब चनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है यह है हंडाई की गड़ी इसका प्रॉब्लम यह है कि इसके पावर विंडो नहीं चल रहे है फ्रेंट साइड और पिछे के भी कौन से भी नहीं हो रहे है मेरे खैल से लगता है इसमें बारा ओल्ड प्रेजेंट नहीं है बारा ओल्ड आती नहीं होगी इसके करण यह नहीं चल रहे है तो चलते हैं फ्यूज बॉस की तरब फ्यूज बॉक्स कॉल के देखते हैं फ्यूज का क्या हाल है इस cover में सारे fuse का details बताय गया है दो number का fuse है वो power window का है तो उसको पहला check करते है दो number का fuse 30 ampere का है बड़ा fuse सबसे पहला हम चक करते है कि उस fuse के टर्मिनल में 12 वल्ट आती है या नहीं बैट्रिप में प्रेसेंट है इधर भी है एक टर्मिनल में आती है 12 वल्ट तो fuse अच्छा है तो दूसरी टर्मिनल में जिवी जाएगी मेरे ख्याल से fuse भी अच्छा है मैंने दूसरा लगा के देखा था side का 30 ampere तो fuse का issue नहीं है तो हम इसका continuity चेक करते है ठीक है fuse तो चलते है दर्वाजे की तरफ इसका control में देखते है 12 वल्ट प्रेसेंट है की नहीं इधर मैंने खोल लिया जो लाल कलर की वायर है वो मुझे लगता है 12 वल्ट की रहेगी शायद मैं चेक करता हूँ इधर चावी के पास मैंने negative वायर लगाए है black कलर की अभी चेक करते है 12 वल्ट किसी भी वायर में मिलती है क्या नहीं लाल में भी नहीं आ रहे है ग्रीन में भी नहीं आ रहे है friends किसी भी वायर में 12 वल्ट प्रेजन नहीं है इसका मतलब जो 12 वल्ट का पावर चाहिए हो उदर नहीं आ रहे है control panel में तो अब सब खोल के वायरिंग चेक करते हैं इदर भी ब्रेक रहेगी यह जो लाल कलर किया है उसमें पहला continuity देखते हैं इदर मैंने हलका सा cut डालके लिया है और उदर से उदर तो continuity है उसको इदर मैंने crocodile clip से grounding लगाया भी चेक करते हैं नहीं है उदर और भी एक बड़ा लाल कलल का वायर है उसमें जो में पावर आता है बैटरी का 12 वल्ट उदर चेक करते हैं इदर मुझे मिल गया है 12 वल्ट आ रही है उदर उसका मतलब किदर भी 12 वल्ट ब्रेक है इसके लिए वो नहीं आ रही है तो यह सब वायरिंग चेक करने के लिए आपको डैक्सपोर्ट सब खुलना बढ़ेगा इससे अच्छा मैं आपको इज़ी उपाई दिखाता हूं यह 12 वल्ट अभी इदर मिल रहे है उदर से हम इदर इसको जमपर लगा देंगे और वाल्टेज जमप करेंगे तो मैंने लगा लिया अभी चेक करते है विंडो चलते है कि नहीं कि इदर देखो विंडो चलने लगे हमारा यह डाइगनोजिंग सक्सेस हुआ कि सभी पावर विंडो चलने लगे आगे के पीछे के यह हमारा प्रॉब्लेम सॉल्व हो गया फ्रैंड है अभी इसको सब इसके जगह पे फिर से लगा देते है इदर मैंने जो फ्यूज निकाल के रखा था वो उदर मत लगाओ मैं अभी उदर नहीं लगाएगा वो स्पेर जगह में लगा के रखाईगा क्योंकि बाई किसी भी चांस में वो सप्लाई फिर से कनेक्ट हो गई तो उदर रिवर्स करेंट हो के शॉट सर्कीट होने का चांस होते हैं तो मैं इस दिर स्पेर जगह में लगा के रखता हूं सब अपनी जगह पे फिट कर दिया और यह हमारा विंडो की काम करने लगे है फ्रेंट मेरा यह वीडियो आपको कैसा लगा कोई क्वेस्चन कॉमेंट्स है तो निचे कॉमेंट बॉक्स में लिखिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए लाइक भी कीजिए क्योंकि आगे मैं बहुत सारे वीडियो डालने वाला हूं इलेक्ट्रोनिक और कार इलेक्ट्रोनिक के बारे में बेल आइकोन को भी दबा दीजिए नौटिफिकेशन आ जाएका और बहुत बहुत धन्यवाट थैंक्स फा आचिंग